पारवती जी ने शंकर जी मांगा क्या था केवल दो वर मांगे थे माता पारवती ने शिव जी से बोले ना आप मुझे दो वर दीजिए पारवती ने कहा शंकर भगवान बोले मांग पारवती तुझे क्या चाहिए पहला वर जिस पती पतनी में आपस में जगडा हो उसमें प्रेम बड़े आपके हित्खी चीज मानदब जिस पती पतनी में जगडा हो उसमें प्रेम बड़े संगरवगवान में का ततास्त आज भी नियम है पती पतनी में कितना भी जगडा होता है पती जगड के आफिस चले जाए, दुकान चले जाए, खेट चले जाए, खलियान चले जाए, आते से पुछेगा, क्यों रे, तरी मम्मी का गई, तुरन पूछेगा, नहीं तो इता जगड के गया था, नामी नहीं ले था, पत्पन का, काई को गोला, पर नहीं, शंकर जी का पती पत्पनी में अगर जगड होगा, तो उनमें प्रेम बढ़े, इसलिए निवेताने जगडते रहो, प्रेम बढ़ता रहा, और जिस पती पत्पनी में जगड़ा नहीं होता, उसमें आक्री में ऐसा होता, कि अदालत नबाद पोच जाती है, इसलिए थोड़ा-थोड़ लड़ते रहो चले हैं पर जादा नहीं थोड़ा थोड़े से प्रिम बढ़ता है मारता फिर पारवती जी ने कहां मुझे दूसरा वर्च जाए शंकर भगवान ने बोला मांगो क्या चाए और पारवती ने जितने बर मांगे खुद के लिए मुझे दूसरा वर्च जाए पारवती कहती है मुझे दूसरा वर्च जाए कि काशी में अगर कोई मरेगा तो इसको गुरु मन्तर आपको देना पड़े कि काशी में कोई मरेगा तो उसको गुरु मन पर तुमें देना पड़ेगा काशी में अगर कोई मरेगा तो मंत्रा आपर देना पड़ेगा आपको बर दीजिए शंकर भगवाने का ऐसा वर्मे नहीं दे सकता पार्वती जित पर अडगई भोजन करना छोड़ दिया और माताओं की आदा तेती जब इनके मन का खाम नहीं होता तो सबसे पहले खाना छोड़ दिया क्योंकि इनको मालू है ऐसे तो मैं डाइटिंग कभी करी नहीं सकती तो जगड़ के डाइटिंग करी तो थोड़ा आता हूं क्या था भोजन छोड़ शंकर भगवान को अच्छा नहीं पत्नी अगर भोजन नहीं करे धरम पत्नी अगर भोजन नहीं करे तो पत्ती को भी भोज अगर दूसवह 620 ौर्थी पार्वथी कि पार्वति यार्वथी केहीं आरब संकर भगवान कुल के दौन से पार्वथी खेएीस न्हीं कि पार्वति जोद्वी तो प्रणित चिन मरने वालेका कि आप मुझे किस्समा दूसरी थीर या संकर भगवान बोले तू बता क्या चाहती है पारवती काती है मुझे दूसरा बर इसा चाहिए कि काशी में मरने वाले के सीधे कान में आप मंतर देना और मंतर दे कर कान को मोर देना तो मुझे समझ में अजाएगा कि आपने गुरु मंतर दे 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 शिव महापुरान की विद्धेश्वर सही था और एक काशी मरन मुक्ती एक किताब आप ये दो कुस्तक एक कुस्तक दोनों को पढ़ना दोनों में लिखा हुआ है काशी में मरने वाले का सीधा कान अपने आप तेड़ा हो जाता है अपने पहले हमको भी विश्वास नहीं था हमने का पुरान में लिखा हुआ है पर विश्वास कैसे करें आज के जमाने में कि काशी में मरने वाले का सिधा गान तेडा मुझा कथार करने गए महै वास्वी महिला मंदल करना तक की ने महेशवरी भवन क कशी में मुझा क्ठा कर गए तो कता में पढ़ा हम ने भीनी को करने आप पी लな की के सबसे जादा मुरदे अगर कई जलते हैं तो काशी में जलते हैं अपने हाँ पर गाणियां ओवर्टे करती हैं मुर्दे ऊवर्टेक करके भारत की भूमी के सबसे ज़ारा मुर्दों जलते काशी मनी करनी का पर भीर लगी हुई थी मुर्दों, लाइन लगी हुई हमने सोचा आप देखें तो देखें कैसे यह क्या बोले तो हमने भाईया हमको इनका मूँ देखना है उन्होंने कहा ही आपके रिस्तेदार आले अब हमने सोचा उपर जाके तो सभी रिस्तेदार आले हव भाईया रिस्तेदार आले देखें लोगी हुई खोल कर देखा तो उसके तो दोनों कान सीधे थे अब मन में आया पुरान में लिखा हुआ है कि सिधा कान तेड़ा हो जाता काशी मन मुर्थी पुस्तक में भी लिखा है कि सिधा कान तेड़ा हो जाता तरी यहां तो कान सिधा हमने का चलो एका दोर देखे और दूसरा मुर्दा देखा उसका भी कान सीधा था तेडा था तीसरा देखा उसका कान भी सीधा था देखते देखते छे साथ मुर्दे देखे सब के कान सीधे थे आठवे नंबर पर जब हम पूँचे एक साइड में मुर्दा रखा हुआ था पर्थी पे बंदा हुआ उसका कान देखा तो तेडा था, तो हमारे मरे मने में आया हो सकता है जनम सी तेडा हो, ये भी तो हो सकता है कोई की, कोई कोई के बच्चे ऐसे पेदा होते हैं जिनका कान आड़ा तेडा है, इश्वासा है, फिर एक मुर्दा देखा, उसका कान सीधा था, फिर दूसरा देख किलोमीटर जिसके सीधे कान से उससे पूछा ये कहां का ये कहां का है तो के काशी की ये वाली कालोणी का है तब समझ में आया कि शिव महापुराण ने जो लिखा वो असरते नहीं है काशी में मरने वाले का सीधा कान अपने आप हो जाता है भगवान शंकर गुरु मन्पने कर कान को तेड़ा कर देते हैं इसलिए काशी को अभी मुक्त नगरी का कौन सी नगरी है कि अभी मुक्षण शन चन अभी मुक्त नगरी है कि जहां मरने वाले को सीधे सर्ग के रुभू धी मर्तियु लोक में दूसरा जनम नहीं हो मुक्षण में अभी मुक्त नगरी है काशी पूरी प्रत्वी नष्ट हो जाती है अगर रे जाती है तो केवल काशी रे जाती है सर्थियुग में भी काशी थी तृता में भी काशी थी द्वापर में भी काशी थी कल्यूग में भी काशी और पूरी प्रत्वी नष्ट होती नोच चुट चुटाओ लूग रार कर रार कर रार कर भी उपना भीजाओ कर पत्व एकाझार्वे एकार्ण एकार्ण